वहीं CONGRESS की केंद्रीय चुनाव समिति की आज बैठक होने वाली है, जिसमें अमेठी और रायबरेली सहित कई सीटों पर मंथन होगा। बैठक आज रात करीब आठ बजे होगी और इस बैठक के बाद कांग्रेस अमेठी और रायबरेली में अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर सकती है। लोकसभा चुनाव के दो चरणों का मतदान संपन्न हो चुका है और कांग्रेस ने अभी तक अपनी इन दोनों सीटों से उम्मीदवारों के नाम का ऐलान नहीं किया है, जबकि काफी महत्वपूर्ण ये दोनों सीटें हैं। अमेठी से भाजपा की स्मृति ईरानी चुनावी मैदान में ताल ठोक रही हैं और हो सकता है कि कांग्रेस राहुल गांधी को स्मृति ईरानी के खिलाफ चुनावी रण में उतार दें।